नमस्कार दोस्तों, ये है अपना रैम्बो, इसके यूट्यूब चैनल Wild Home में आपका स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर चैनल पर नए हैं तो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए और अगर पहले से नहीं कर लिया है then thank you. Dog में लेग बेंड्स के प्रॉब्लम अक्सर देखने को मिलते हैं, तो आखिर इसे हम कैसे ठीक करें, इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, कैल्शियम की डिफिशियंसी के कारण डॉग्स में रिकेट्स नाम की बीमारी हो जाती है, जिसके कारण उनके पिछली टांग जो है वो काफ़ी मुड़ जाती है और उसे हम बेंट लेग कहते हैं। तो इस सबसे पहले हम इसके कॉज के बारे में जानेंगे, फिर इसकी रेमेडीज़ के बारे में देखेंगे और फिर हम कुछ बात करेंगे बोनस एक्सरसाइज के बारे में। तो आइए सबके बारे में एक एक कर जान लेते हैं। सबसे पहले जानते हैं हम इसके कॉजेज़ के बारे में। तो कॉज में सबसे जो पहला मुख्य कारण है वो है लैक ऑफ कैल्शियम। कुत्तों में कैल्शियम खास करके सबसे ज़रूरी सप्लीमेंट है। इसे या तो उनके मील में शामिल होना चाहिए या फिर आपको ऊपर से टैबलेट फॉर्म में या फिर बोन फॉर्म में आपको देना होता है। कैल्शियम डिफिशियंसी के कारण ही डॉग्स में bend leg problem हो जाता है। दूसरी जो कारण है वो है लैक ऑफ एक्सरसाइज। अगर हम डॉगी पाले हुए हैं तो हमें एक्सरसाइज सुबह शाम नेसेसरी है, हमें कराना ही चाहिए। उन्हें दौड़ाना चाहिए या फिर जो भी उनका एक्सरसाइज हो आपको उन्हें सुबह शाम दोनों टाइम उनको कराना चाहिए। तीसरा जो मेन कॉज है वो है स्लिपरी सरफेस। स्लिपरी सरफेस जो तो ये अक्सर कारण बनता है डॉगी के बेंट लेग को लेकर। लो no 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 Rambo, Rambo अभी वहाँ कुछ देखा है घर में, बिल्ली अभी दौड़ के वहाँ से उधर से जा रही थी। हेलो, तो हम बात कर रहे थे तीसरे कॉज के बारे में। तीसरा कॉज जो है वो है स्लिपरी सरफेस। स्लिपरी सरफेस अक्सर बड़ा कारण बनता है डॉगी के बेंट लेग को लेकर। होता यह है कि दिन भर डॉग वहाँ बैठे बैठे पैर उसका जमता नहीं है स्लिपरी सरफेस पे, और इससे वो अपने पैर को जमाने की कोशिश करता है, जिससे कि उसके नीज पे प्रेशर पड़ता है और नीज या तो अंदर की तरफ दब जाता है या फिर बाहर की तरफ फैलेगा, और दोनों सिम्टम ही बेंट लेग के होते ही हैं। तो स्लिपरी सरफेस बड़ा कारण होता है डॉगी के बेंट लेग को लेकर। तो अब चलिए बात कर लेते हैं हम इसके सॉल्यूशन के बारे में। तो सबसे पहले कैल्शियम डिफिशियंसी की जो बात की हमने, तो उसमें आपको no Rambo, no no no, चलो तुम यहाँ आओ, मेरी गोद में बैठो।
तो जो हमने अभी बात की इनके रेमेडी को लेकर, तो सबसे पहला जो है वो कैल्शियम डिफिशियंसी की, तो वो तो आपको कैल्शियम देना ही है। या तो आप अपने डॉगी को दही दे अच्छी तरह से, या फिर उनको टैबलेट दे, कैल्शियम सप्लीमेंट आते ही हैं मार्केट में पेट्स के लिए, वो लें। और अगर आप अपने भेड़ से मिलकर अगर ज़्यादा कैल्शियम डिफिशियंसी है तो विटामिन डी थ्री की इंजेक्शन भी उसे लगवा दें, इससे आपकी जो कैल्शियम डिफिशियंसी डॉग में है वो दूर हो जाएगी। दूसरी जो कारण है वो है लैक ऑफ exercise की। तो आप ध्यान रखें अपने डॉगी को ज़रूर से exercise कराएं सुबह शाम। इससे क्या होगा कि उनके पैर जो होंगे वो अच्छी तरह से चलेंगे, पैर में पैर की अच्छी तरह से exercise होगी, इससे कि बेंट लेग की प्रॉब्लम उनमें नहीं होगी। तीसरी जो बात है वो है स्लिपरी सरफेस की। तो स्लिपरी सरफेस तो खैर अब आम बात है, हमारे घर में टाइल्स मार्बल्स तो लगे ही हैं, फिर डॉगी को हम कहाँ बैठाएँ, ये एक बड़ा कारण हो जाता है सोचने वाला। तो खैर इसमें उतनी ज़्यादा सोचने की बात नहीं है। स्लिपरी सरफेस पे डॉगी के बेंट leg problem तभी होंगे जब आप उन्हें exercise नहीं कराएंगे। तो exercise तो मस्ट है स्लिपरी सरफेस के लिए। और साथ ही आप ग्रास वाला मैट जो है वो ग्रास वाला मैट जो है उसे आप रखें जहाँ डॉगी आपका आराम करता हो, बैठता हो। आ जाओ रैम्बो, तो आ जाओ, व्यूवर्स भी तुम्हारे नखरे देखे तुम क्या क्या करते हो। आओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, चलो उधर देखो, सामने देखो, सामने देखो। रैम्बो रैम्बो अभी खेलने के मूड में है, शाम हो गया है तो खैर इससे ज़्यादा परेशान नहीं करेंगे। जल्दी से अपने वीडियो ओ जल्दी से अपनी वीडियो देख लेते हैं, ख़त्म करते हैं, सॉरी। तो हम बात कर रहे थे स्लिपरी सरफेस को लेकर। स्लिपरी सरफेस के लिए तो आपको मोस्ट है कि डॉगी जहाँ आपका आराम कर रहा है, बैठ रहा है, वहाँ आप उसे और ग्रास वाला मैट जो है उसे वहाँ बिछा दें। और ध्यान रखें कि डॉगी आपका जब भी आराम कर रहा हो तो उसी मैट पे आराम कर रहा हो। तो इन तो ये तीनों रेमेडी को आप फॉलो करके डॉगी में बेंट लेग का जो प्रॉब्लम है उसे आप दूर कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम एक बोनस टिप्स की। तो बोनस टिप्स जो है वो है एक आ, अलग तरह का exercise आता है डॉगी के लेग को लेकर। अगर आपके डॉगी में ज़्यादा बेंट लेग का प्रॉब्लम है तभी exercise आप करें। ये exercise हम आपको स्क्रीन पे वीडियो दिखा रहे हैं, उसी को आप फॉलो करेंगे।
डॉग के जांघ को पकड़कर घुटने से खोलना और बंद करना है। आप exercise को पाँच से दस बार दो बार ज़रूर करें। दूसरी exercise उसी तरह से पकड़ते हुए आपको आगे पीछे करना है, इसे भी पाँच से दस बार दो बार। और तीसरी exercise आपको जांघ से पकड़ते हुए ऊपर नीचे करना है। इस exercise को भी पाँच से दस बार दिन में दो बार।
गरम पट्टी लेना है और इसे डॉगी के घुटनों के पास आठ के आकार में घुमाते हुए बांधना है। ध्यान रखना है कि ज़्यादा ढीला और ज़्यादा टाइट भी पट्टी नहीं बांधना है। दोनों पैरों के बीच एक से दो इंच का गैप रखना है। दूसरा पट्टी लेकर आपको उसके पाँव को भी उसी तरह से बांध देना है घुमाकर, जिस तरह से आप वीडियो में देख रहे हैं। और इसे भी ज़्यादा ढीला और टाइट नहीं रखना है। दोनों ज्वाइंट बिल्कुल बराबर पे होना चाहिए। डॉग को इस तरह से आठ से दस घंटा बांध कर रखना है। आप चाहे तो इसे रात में सुलाते समय बांध कर रख सकते हैं। ये सारा एक्सरसाइज आपको एटलीस्ट एक महीने तक करना है बेटर रिजल्ट के लिए।
और हाँ, सबसे ज़रूरी सूचना आप लोगों को देना है कि अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, खास कर के लिए पीसीएस वगैरह की तैयारी आप कर रहे हैं, तो स्क्रीन पे आपको बीपीएससी जनरल नॉलेज ऐप दिखाई दे रहा होगा, जिसमें वन लाख प्लस क्वेश्चन हैं। ये आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम के क्विक प्रिपरेशन के लिए सबसे ज़रूरी होगा। ज़रूर से इस ऐप को इंस्टॉल कीजिए। तो हमने अभी तक डॉग्स के बेंट लेग के रेमेडीज़ के बारे में देखा। तो उम्मीद है ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। पसंद आता है तो ज़रूर से लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम कुत्तों से जुड़ी कोई ना कोई जानकारी आप सबसे साझा करते रहते हैं। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.